नमस्कार अच्छा भागत अपन बगनारों CNC मिलिंग मशीन चे ओपसेट CNC मिलिंग मशीन मदे मशीन कंट्रोल ला मशीन 0.0 M आनी टूल रेफरेंस पोइंट T या चे जागे ची कलपना आसते क्यों ये जागा महीत यसते मिलिंग मशीन मदे M-point जो अच्छा वर्क टेबल वर अच्छा आनी तसस T-point जो अच्छा स्पिंडल नोज वर सेंटर ला अच्छा अथा चित्र दाखो ले लाई थे आनी ये चित्रा मदे एक जाब दाखो ले लाई आनी एक टूल दाखो ले लाई मिलिंग चा संदर्वात कि आपन झाल रहे चित्रा है आनी इथे हाजो मशीन 0-point जो हाँ मशीन 0-point मशीन मैनिफाक्चर रा निश्चित करत जो आणी मशीन मदली तैचीजी स्थिती आया कि मशीन कंट्रला मा हिती जते आनी मिलिंग मशीन मदे 3 अक्सिस चा आपन प्रयोक करत जो एकस वाई और ज् छेत तर तिथे हा M point अस्तो आणि यह M point पसुन अच्छ यह तिनी एक्सिस चा मेजरिंग स्केल चीजी शुरुवाद जली लियास्ते आणि हा M point machine control ला महिती अस्तो आणि T point M point पसुन तर T point परेंट च जे अंतर अस्तो आणि जेड कोडिनेट वर्स जे अंतर अस्तो यह machine control ला महिती अस्तो मन्जेच M point पसुन तर T point हा machine control ला महिती अस्तो परंतु machine control ला मशिनिंग साथी टूल चा cutting point ची जागा महिती अस्ते billing machine वर आपन multipoint cutting tool वापरत अस्तो आणि programming करता आणि प्रोग्राम पात करता आपन तूल चा cutting point अस्तो हा कटर चा center ला टोका वर पकड़त अस्तो आणि तोज जो point है आपन machine करता आपन पाहे जागा वर नहती अस्तो तो यहा cutting point ला मशिनिंग करता जागा आपन निश्चित के लिली है त्या जागा यह cutting point ला महिती नस्तात टूल चा cutting point ने जोबर मशिनिंग करता जाजा ठीका नी जाएचा है ती ठीका ने निश्चित करने साथी प्रोग्रामर आपने सोई नुसार जोबर एक वर्ग जिरो point घ्योन त्याचा संदर्भ प्रोग्राम मदे देता स्तो मजे अपला दो प्रोग्राम रहे तो यह जोबर एक असा point निवड़तो आणि त्या point पसुन मशिनिंग करता यह टूल चा cutting point ला जिथी जाएचा है ती ठीका ना तो प्रोग्रामर यह W point चा संदर्भ प्रोग्राम मदे संदर्भ प्रोग्राम मदे संदर्भ प्रोग्राम ती point मजे tool reference point यह ची कलपना आसते परंतु work zero point आनि cutting point यह दोन point ची मात्र मशिन ला कलपना नसते यह point कुठी हसता थे machine ला महिती नसतत machine control ला work zero point आनि tool चा cutting point ची स्थिती महिती करुण देने साथी दोन प्रकार्चे offset मजे यह points मदले जे अंतर है दोन प्रकार्चे offset machine control ला पुरोग्राम आवश्यक असतो आनि ते जे work offset आसतत एक work zero offset आसतो आनि एक दुसरा tool offset आसतो तहे दोन offset आपलेला machine control ला पुरोग्रावे लागता त्या नंतरच machine ला work zero point आन टूल से जो cutting point यह दोनी point ची कलपना machine ला यह ते आनि machine ला महिती होतात कि हे जे point यह कुठी हसतात पर बोगू यहा पहले work zero offset मिलिंग मशीन चा टेबल वर जौब बानले चा नंतर machine zero point M आनि work zero point W यहां मधे अंतर रहते अपने यह चीत्रा मधे बोगू सकता ही थे आनि work table आनि work table वर जौब बानले ला है आनि आताच आपन भगित ला कि machine zero point जो तो हाँ table वर कुठी तरी निश्चित के ले ला सतो आनि machine zero point पासुंतर work zero point परेंत तीनी अंतर रहते कही तरी मधे फेजर्स में आपन अंतर भगित लाता है x अंतर है machine zero point पासुंतर W परेंत आनि इत्थुनते यह उड़ा अंतर है sorry y-axis वर चा अंतर है आनि machine zero point पासुंतर W परेंत चा है z-axis वर चा अंतर है machine zero point पासुंतर W परेंत वर्क zero point परेंत ची अंतर है अंतर है आपन मनतो work zero offset आणि यह work zero offset अस्ता है x o y o आणि जेड ओ यह शब्दानी दर्शव ले जातात मजे यह m point पासुंतर W परेंत ची x y नी z coordinate वर ची अंतर है आणि ही यह अक्सेलानी दर्शव ले जातात machine मधे work zero ची ही जे coordinate अस्तात मजे m point पासुंतर W परेंत ची ही जे coordinate अस्तात offset parameter मधे उपलब्ध असले ले जी चौवपन पंचाओन शपपन सत्ताओन अठाओन या एकोन साथ यह सहा जागे पेखी एका जागे मधे आणि प्रोग्राम मधे अपलाला जी जा offset मधे आपन वापर ले सल त्या offset चा प्रिपरेटरी कोड आपलाला प्रोग्राम मधे देता है तो तो ही जी offset अंतरा है एका वर्ग जिरो करता आपन जी चौवपन पंचाओन शपपन आणि अठाओन एकोन साथ या सहाब इगी कुठला यह एका उपसेट में भरू शकतो तैसे एक सीमेंस च अपसेट पैरामिटर पेज है आणि वर्क उपसेट पैरामिटर पेज है एक गो Nah 16sn657 mereka 381 साथ या सहा जागा एकोन अपला यह वर्क उपसेट भर्नया करता ची लेला अनि या सहा जागे मदे X coordinate वाल वर्च आंतर Y coordinate वर्च आंतर आणी Z coordinate वर्च आंतर अब लयला या कुठले ही एका offset मदे कुठले ही एका वर्च झिलो करता भरता है तहीजी चित्रा है ने ही सीमेंस चीत्रा ए और work offset parameter आझे गरा भगुए ऑपन फानुक जो तर फानुक ने शुद्धा work offset ने निटर ऑप प्रोग्राम में प्रोग्राम में प्रोग्राम में लागता है आपन टैया अन्तराला आपन मनतो THTÚ अणि हे जवा अप्सेट आपन मस्जीन ला दे तु टैया न अंतर मस्जीन घफेbean डवलिूअट पासुल मजया वर्경ड्राम पासुल मज मा पाला सुर्वत करते आणिB Oh जो घफ डिरुष्टी निया अथा शुन्य हाले लात.." यह थे अपलेला लक्षा थे वाया ज़े आताब हुए आपन टूल आपसेट CNC मिलिंग मशीन चाँ स्पिंडल वार टूल मैगजिन मदे वेगवगए लांबी चे वो डायमेटर चे टूल आपन मशीनिंग करता वापर दसतो अपलेला मिलिंग मशीन वार जॉब करता है तो तिथे अपलेला एका बिख्षा है जास्ता सुद्धा आपन टूल तिथे वापर दो आणि यह वापर देना रही जे टूल से है वेगवगए लांबी चे आउसु सकता है और वेगवगए डायमेटर चे सुद्धा आशु सकता तहे मी चित्रा मदे इथे दोन टूल आखोलेले है हाँ एक टूल है आणि हाएक टूल है आणि जवापन यहाला स्पिंदल वार पकड़तू त्यावेश त्याचा टूल रेफरेंस पॉइंट टी पॉइंट जोस्तो हाँ वरुबर एकाच पातड़ी देश्तो तसच है कटि पॉइंट जो है हाँ तूल रेफरेंस पॉइंट पासुन और वेगवग हाया आनतरा आवर रहा है तर इथे ओ आप्ल लraf बादलबस तूल बैसागो तूल्स्टेशन बन्ता ही से नंबहने प्रत्कुषी प्रत्य टूर동 इसे खिए ठेट और फाटनाट यह से न मत्युए है आणि प्रोग्राम मधे टूल चाहा निवडी करता टूल सिलेक्शन करता अपन टी हे एड्रेस लेटर वापरत असतो मझे जर समझाता हाँ हाँ जो टूल है एड्मील कटर दाखो ले लए थे अपन बसन आपन भूर सिए टी उन या आणि ए टी टीट अ Log国 कांड़ अपन प्रोग्राम मधे यू स्याग हाँ पन दे खरती आखो लेली है आपन जो टूल अपललाРЕला पाएजये तो टूल ने programa आट mile टी उन ढूल प्रोग्राम मेले कॉल करता है यह तास्ते मशीन कंट्रोल ला टूल रेफरेंस पॉइंट से जागे ची महीती अस्ते मज़े अत्ता सापन पहले यह पुर्वी कि मशीन कंट्रोल ला टी पॉइंट ची कलपाना आस्ते कुठ आहे तो परन्तु प्रत्यक साथ कंट्रोल ला महीती नस्ते मज़े कंट्रोल ला ट्याठी कानी जावी यह करता मशीन कंट्रोल ला टूल रेफरेंस पॉइंट पासून मंझे आपन यह प्रोग्राम मदे टूल ला कॉल करतो परेटिकुलर एका जागी जीते अपले ला ओपरेशन करायचा है ट्या वेस मशीन कंट्रोल ला कटिंग पॉइंट ची महाईती न असते तर फक्त टूल रेफरेंस पॉइंट ची महाईती असते मंझे जर्स में आपन यह ओपसेट नहीं दिले अंतर आपले मशीन ला नहीं सांगीत ला तर ट्या ठीकानी मशीन टूल चा जोए टी पॉइंट जालार आणी तूइथे एक्सेडन होलार तर ट्या करता मुन टी पॉइंट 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 पॉ मिलिंग मशिन मधे tool offset geometry CNC मिलिंग मशिन मधे tool reference point यहाँ spindle चाए axis वर अश्तो इथे चित्रा दाखो लेला है छोटा सा हा समझा spindle है आणी spindle वर हाँ tool reference point है आणी हाँ tool reference point होस्तो हा spindle चाए टोका वर अश्तो आणी axis वर अश्तो axis वर अश्तो में चेंटर वर अश्तो आणि ट्याच प्रमानी इथे टूल चुद्धा दाखो लेल है आणि टूल चा जो कटिंग पॉइंट चुद्धा सेंटर वर्ज असतो फक्त त्या मुड़े कटिंग एज आणि टूल रेफ्रेंस पॉइंट या मधिल एक्स आणि वाइक्स पॉइंट चुद्धा आपने सम्झें घ्यू कायब रखा रहा तर टी पॉइंट पॉइंट चुद्धा अंतर मशिन ला सांगाईचे तीनी एक्सिस वर्ज तर इथे लक्षात गेना सेरके कि टी पॉइंट आणि कटिंग पॉइंट न हेँज चुझे मधिल कायो ला अनि लांवील रवाल्याए शुननय वैल आनि मिहनुळास आप लालाः वक्त टूल अपसेट मलाए फक्त टि पोईट पाशुन तर क्टिंग पॉइट पाशा मिशन यह इनए अब लामबी आपको वी लांता सतों आनी हा आपला वर्क जिरो पॉइंट है संद तर हाव टूल रेफ़रन्स पॉइंट है थे आनी ही टूलची कटिंग पॉइंट है तर टूल रेफ़रन्स पॉइंट पइसटो यहलास अपन टूल ऐप सेट मनतो आणि इथे xy अंतर रहात नसले हमोले फक्त एकच अंतर मझे जेड़ जे अंतर है ये जेड़ जे अंतर है टी पासुन तो कटिंग पॉइंट परिंट परिंट च ये फक्त जेड़ अंतर च आपन मशीन ला टूल ओपसेट मनुन सांगत असतो आणि यालाच मनता लेन्थ वान जोमेटरी मेलिंग मशीन चा टूल ओपिसेट मेमरी पेज मेले मझे मज़ा अपसेट मेमरी पेज मेले तोल औपसेट अक्शेट मेरी पेज मेले टूल आपसेट दें युद्डिध सुबत कटर रेडियस औनी टूल ची जीज या ची सुदा महा हिति भरले जाते हैं में जी जी ओपसेट पेज आता आपन भगना रोप उठे तोल ची आपन भरतोस तुक्त त्या वित्रीक तोल्चो क्यों है कट्रचा रेडियस आनी तुल्ची जीज अपने लाफ लाप्लावी सुदा माही ती आपलाव्टास पेज मादे भराईची आसते सिमेंस कंट्रोल मशीन चा टूल आपसेट मेमरी पेज मादे D है अड्रेस लेटर वा परला जात्या टूल आपसेट करता आणि एका टूल नंबर करता मझे कुठलाई एका टूल नंबर करता आपलाला एको नव आपसेट परिंत आपलाई एका उपसेट अपलाला तया इसलिय recap आपसेट आपलाला था टूल मरी परता है जाएकर सिमेंस कंट्रोल मधे आपसेट प्ऐरेमिटर मदला है था तूल अफसेट सा पान है आपन मागे वर्क अपसेट भगीत双 हो तैं हे टूल आपिसेट से पान जया है अपन lihat करते आधि theta त्क्राइब में करें लिष्ट तूद सवा तू ऑपसेट में करता है 10 हां यह फिला में से शार कंट्रोल क्राइब का सकतूद hour today है 257 कलेस तूद के साउं गार्त ऊंबखने यहां कोलेफिक आपनल साव से यह में कि टैष तूद करता है स्टेशन नंबर दोन वर्चा टूल करता है एकोन 9 ओप्सेट दर्शे होता है आपलेला इथे कटिंग एज नुसार ते आपलेला पहाता आया ता तर है जाला टूलचा स्टेशन नंबर आणि जाला एकोन डिजाइन के लेले ओपसेट आणि इथे जोमेट्री भरला जाते है लांबी भरला जाते टूलची आण इधे टूलची रेडियस भरला जाता आणि आधे जो भाग अस्तों जीजे करता है देलेला आस्तों जहां टूल ची वारमवार उपयोग करून जहा टूल ची जीज होते त्यावेस जाप चा मापा मदे फरक पड़तास्तो आणि जीज हलेली जीज असते कि आपसेट न बदलोता आपलेला या पैरामेटर्स मदे वेर पैरामेटर्स मदे लांबी आणि रेडियस करता है इते ही अपलेला टाकता है तर अशा पद्धतीनी सीमेंस कंट्रोल मदे आपन टूल आपसेट करता डी आड्रेस लेटर्स वापरत असतो आणि एकुन 9 आपसेट पहीं कि कुछलाई एक आपसेट मदे आपन ही लांबी भुरून आपन तयाला प्रोग्राम मदे कॉल करू शक्तो उ दोन नमबर चा स्टेशन वर आपन टूल लाव लेला असल तो टूल आणि त्याची जा लांबी ची माहीती है ती लांबी ची माहीती डीप होरे आप पैरामिटर मदे रहिल मजे टूल नमबर दोन आणि त्याचा जो आपसेट है आपन शाओध्या कटिंग एज मदे भर ल आछी ही माईud आपलिला सीमेंस गंट्रोल मजें चाओए मजें मदे क्षा टूल अपसेट चाओं पैरामिटर मदे अपलाव ही भरता है तो आणि तहाँट भर्म परोग्रम मदे ट्यापन हरा कल करता था तह जाल सीमेंस कंट्रोल मशीन करता ऐंग प्छाओछा मशिन आप् तूल चा उन्ची करता एच जोमेट्री आपरता आणि तेच्छा मधे नंबर सुपलब दस्तात मजे चर समझा है इखा तेया मशीन मधे एक पासुल ता नव्यान नो परिंत या जागा है जर समझा ही उन्ची भरन्या सथी तो त्या अपन जो तूल कॉल करना ले तेची उन् परतात मंजे या चार थासा कि ये जे फानुक चा उप्सेट मेमरी पेज है टूल उप्सेट मेमरी पेज है ये चा मधे एच जोमेट्री मुनुनुन है बगाई थे जोमेट्री है ते इथा आपलाला ले टूल ची उन्ची भराइची आसते कुखले येका जह आपन निवढ पेजना रहा ओपसेट नंबर त्या आपला ले टूल ची उन्ची भराइची आसते आणि वेर मंजे जीज चा परामीटर है मंजे तम ता या टूल ची का जीज जली असे लांबी मधी तो ती जीज आपन इथे सुदा भरूशक तो इथे भराइची आपलाला ले ती आणि इकड़े जी पैरामीटर दाखोला है जोमेटरी डी इचे आपन टूल चा डायमीटर भरता सतो डी मंजे डायमीटर आणि डायमीटर मधी काई जीज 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 तो ती आपलाला इथे भरता है तो मन्यास ताक प्रेय अस्छा है कि फानुक कंट्रोल मशीन मधे टूल चा जी आपसेट है लांबी चा जो आपसेट है हाँ आपन एच पैरामीटर मधे भरता सतो आणि जोमेटरी एच मधे भरता सतो आणि टूल चा जी डायमीटर आहे ते डी पैरामीटर के आणि जी जोमेटरी मधे आपन त्याला भरता सतो आणि प्रोग्राम मधे ये जी टूल कमांड सुबत अपलाला कॉल करा ले लगता टील सी मंजे टूल लेंद कॉम्पेंसेशन कमांड जी 23 24 आण जी एककोन पंडास अशे तीन कमांड सस्तात यहां बदल ची सवीस्तर माही थी आपन पूर्चा वीडियो मदे बगनार सहो आणि जहां आपन आपन है प्रोग्राम असेल यहां टूल करता जो लाम्मी मदला जो फरक असेल तो दहा असेल आता है आपन नंतर सम्झों ग्यों टील सी कमांड का है अस्तात तर मन्ना इन शोट असा है कि टूल नंबर पाच आपन कॉल के लेला है आणि चैचा ओपसेट जया है आपन H3 मधे भर लेले आणि सोब सी कमांड जा आसतात यह टूल लेंड कॉंबनेसेशन जा कमांड लासतात आणि यहां बदल सवीस्तर मही थी थोड़ी शी मोठी मही थी है अपला सम्झों ग्यावी लागेलती तर ही जी मही थी आपन फूल चे वीडियो मदे सम्झों ग्या ना रहे तर अचा रितिनी टूल अपसेट छे फानुक मदे दिले जातातो अपसेट मेमरी पेज मली चुकी चे ओपसेट किवा चुकी चे टूल अपसेट वर्क अपसेट आणि इतर मही ती जर्सम्द आपन भरली तर मशीन वर अब घाठ होनेची दाठ सक्के आताताते कारण फे जे यहां अपसेट भरत अ अत्यन्त महत्वाच उसतो तर आच्या भागत आपन योड़स भगनार हो धन्यावत